Hey everyone, this is Satish Tiwari, your BCR faculty. Last time हम लोगों ने टेंस खत्म किया है। आज हम लोग करने वाले हैं वॉइस, ठीक है, वॉइस करने वाले हैं जो आपके टॉपिक में है, ठीक है। तो अगर हम बात करते हैं वॉइस की, वॉइस की अगर हम बात करेंगे तो ये ये कितने टाइप के होते हैं? ये दो टाइप के होते हैं। कौन कौन से? Active, ठीक है, activeandpassive. तो अगर हम बात करते हैं Active की, तो Active क्या होते हैं पहले Active देख लेते हैं। Active में क्या होता है? Active में doer is more, more important than work. Got it? Active क्या होता है? जहां पे डूअर वर्क से ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है, ठीक है, डूअर वर्क से ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है। अब अगर हम बात करते हैं Passive की, अगला टाइप कौन सा हुआ? Passive. Passive की अगर हम बात करेंगे तो Passive में क्या होगा? Work done is more important than the doer, sorry, than the doer. यहां पे Passive वॉइस में क्या होता है, जो आपने काम किया है वो डूअर से ज्यादा इंपॉर्टेंट है। Got it? Work done is more important than doer. I hope you understand. अब हम आगे की बात करते हैं, वर्क डन में क्या होगा? वर्क डन में हम किसकी बात करेंगे? ऑब्जेक्ट की पहले बात करेंगे and then third form of verb की बात करेंगे, ठीक है। चलिए अच्छे से करेंगे, वो समझ जाएंगे, टेंशन ही ना लें आप बिल्कुल भी। आपको कुछ एग्जाम्पल दे रहा हूं, उसमें मैं आपको बताऊंगा एक्चुअली डूअर क्या है और वर्क डन क्या है। राम कॉल्ड श्याम।
Ram called Shyam. अगला है राहुल कॉल्ड रोहित। नेक्स्ट है Rohit was called by Rahul. Fourth लिखते हैं हम द थीफ वॉज कॉट। ठीक है, फिफ्थ की मैं बात करूं, ईशा विल, uh, ईशा सॉ राज। मैं इसमें आपको बताऊंगा कि डुअर क्या है, वर्क क्या है। ठीक है, मतलब Active वॉइस क्या है इसमें, Passive वॉइस क्या है। मैंने क्या बताया था अभी, Active वॉइस क्या होता है, जहां पे डुअर वर्क से ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है, जहां पे डुअर वर्क से ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है। Passive वॉइस क्या होता है, जहां पे वर्क डन, जो आपने काम किया है वो डुअर से ज्यादा इंपॉर्टेंट हो। गॉट इट? तो देखिए जरा, ये क्या हुआ, Active. ये क्या हुआ, Active. अब देखिए ये क्या हुआ, इसको क्या बोला जाएगा, तो ये हुआ पीवी। ये क्या हुआ, पीवी, Passive वॉइस। ये क्या हुआ, ये भी हुआ पीवी। क्यों पीवी हुआ ये, क्योंकि यहां पे जो वर्क है वो ज्यादा इंपॉर्टेंट है डुअर से। ठीक है, अगला ईशा, ये क्या है, ये है एबी। अच्छा, इसको भी एबी कर लीजिए आप लोग, कंफ्यूज हो जाएंगे नहीं तो। ठीक है, और एग्जांपल कर लेते हैं। They will inform, inform you, they will inform you, you will be informed by you will be informed, that's it. Okay, अब यहां पे देखिए ये क्या है, ये भी क्या हुआ, ए बी, क्योंकि यहां पे doer is more important than the work. Okay, ये क्या हुआ, पीवी। वाई? जस्ट बिकॉज कि ये यहां पे work done is more important than the doer. यहां पे जो वर्क हुआ है, जो काम हुआ है, वो डूअर से ज्यादा इंपॉर्टेंट है। That is why this is the passive voice. I hope you understand. चलिए अब थोड़ा ट्रांसफॉर्मेशन समझ लेते हैं कि इसमें ट्रांसफॉर्मेशन होती क्या है। टेंशन ही मत लीजिए, आपको और अच्छे से, अभी तो केवल मैंने ये कराया है आपको डूअर समझाने के लिए, गॉट इट? डूअर या फिर वर्क डन, मतलब Active और Passive समझाया है कि Active क्या होते हैं और Passive क्या होते हैं। अभी मैंने ये समझाया है। यहां पढ़ लिया आपने तो आपको टेंशन लेने की जरूरत ही नहीं है। सीए का एग्जाम हो, कोई भी एग्जाम हो, कोई इशू नहीं है। वैसे this class is specially dedicated to the CA aspirants, ठीक है। अब ट्रांसफॉर्मेशन की बात करते हैं कि जो वॉइसेस होते हैं, थोड़ा सा मैं नीचे कर लेता हूं, जो वॉइस होता है उसमें ट्रांसफॉर्मेशन, क्या-क्या ट्रांसफॉर्मेशन होती हैं। इसको क्या पढ़ेंगे, वाउल आया पहले, देन आर आया, क्या पढ़ेंगे, ट्रांसफॉर्मेशन, ट्रांसफॉर्मेशन नहीं। आई होप यू अंडरस्टैंड। आपको लास्ट क्लास में पढ़ाया था मैंने, बहुत अच्छे बच्चे हैं आप लोग, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो क्या-क्या ट्रांसफॉर्मेशन होती हैं, तो इसमें ट्रांसफॉर्मेशन क्या होती है, change in the structure, change in the structure, but the meaning does not change.
क्या ट्रांसफॉर्मेशन होगी? इसके स्ट्रक्चर में ट्रांसफॉर्मेशन होगी, लेकिन क्या होगा, स्ट्रक्चर में ट्रांसफॉर्मेशन तो होगी बट इसके मीनिंग में कोई भी चेंज नहीं होगा, मीनिंग वही रहेगी। Got it? अब अगर मैं बात कर लेता हूँ क्या क्या ट्रांसफॉर्मेशन, क्या क्या ट्रांसफॉर्मेशंस आपको देखने को मिलेंगी, तो सबसे पहले एजर्टिव में देखते हैं। एजर्टिव याद है मैंने आपको एजर्टिव कराया था, अगर वो क्लास नहीं देखी है तो वो क्लास देख लीजिए, आपको एजर्टिव समझ में आ जाएगा। एजर्टिव, एफर्मेटिव, ये सब कुछ समझ आ जाएगा, टेंशन ही ना लें आप। तो एजर्टिव, एजर्टिव एक्चुअली होता क्या है एबी में, पहले मैं फिर से बता देता हूँ। एजर्टिव क्या था, जहाँ पे सब्जेक्ट होता है, हेल्पिंग वर्ब होती है, मेन वर्ब आती है, एंड then क्या आता है, ऑब्जेक्ट आता है। ठीक है, पीवी में क्या होता है, पीवी में देख लीजिए आप लोग, पीवी में क्या होता है, पीवी में ऑब्जेक्ट बन जाता है सब्जेक्ट, ऑब्जेक्ट बन जाता है subject plus changed helping verb आती है, मतलब हेल्पिंग वर्ब को चेंज करते हैं। कैसे चेंज करते हैं वो मैं आगे बताऊँगा। और जितने भी पीवी होंगे वहाँ पे थर्ड फॉर्म का यूज हम करते हैं। And then suitable preposition, preposition नहीं प्रेपोजिशन, प्लस ये जो सब्जेक्ट है वो कहाँ आ जाएगा स्टूडेंट, यहाँ आ जाएगा। अगर जो Active वॉइस है, Active वॉइस में जो ऑब्जेक्ट होता है वो Passive वॉइस में सब्जेक्ट बन जाता है, जो Active वॉइस में सब्जेक्ट होता है वो Passive वॉइस में ऑब्जेक्ट बन जाता है। Got it? अब जरा देखिए ये सुटेबल प्रेपोजिशन लिखने का क्या मतलब है, मैं आपको पूरा अच्छे से एक्सप्लेन करता हूँ। पहला आपके सामने पहले प्रेपोजिशन आई बाय। बाय, बाय का हम यूज कब करते हैं? बाय का यूज करते हैं किसी पर्सन के लिए या फिर लिविंग नाउन के लिए, किसी पर्सन के लिए या लिविंग नाउन के लिए।
दूसरा, दूसरी preposition with, name of tools या फिर instruments. Got it? Next preposition is in. In preposition का यूज करते हैं name of the medium, name of the medium. Fourth preposition at. At का यूज हम कहां करते हैं students? Name of the, name of, sorry the नहीं आएगा, name of something, name of something, name of something. Fifth आपके सामने फिफ्थ प्रीपोजिशन आएगी to, to no restrict, no restrict और कंटिन्यूटी, किसी भी चीज का कंटिन्यू रहना, ठीक है, वहां पे टू प्रीपोजिशन का यूज करेंगे। अब इसको अप्लाई करेंगे हम अभी थोड़ी देर बाद कि कैसे ये प्रीपोजिशंस अप्लाई होंगे। गॉट इट? इसको रख दो बॉक्स में। चलिए अब हम आते हैं अपने स्ट्रक्चर पे। सबसे पहला टेंस कौन सा है स्टूडेंट्स? सबसे पहला टेंस हमारा आएगा जिसका हमें एबीपीवी करना है, दैट इज प्रेजेंट इंडेफिनिट, ठीक है।
अब जो इसमें एवी का रूल होगा, एवी का जो स्ट्रक्चर होगा वो क्या होता है? फर्स्ट फॉर्म या फिर फर्स्ट फॉर्म ऑफ वर्ब के साथ एस या ईएस प्लस, प्लस क्या होगा? अच्छा प्लस नहीं, इसका नेगेटिव भी देख लीजिए, डू या does plus first form of verb. ठीक है, एबी में फर्स्ट फॉर्म ऑफ वर्ब का यूज करते हैं, आप लोगों को टेंस पढ़ाया तो वही तो एबी है। ओके, अब मैं पीवी का अगर एग्जाम्पल दूँ आपको, एग्जाम्पल तो नहीं, पहले स्ट्रक्चर कर, कराता हूँ आपको। पीवी का स्ट्रक्चर क्या हो जाएगा? तो पीवी का स्ट्रक्चर होगा आपका इज या एम या are plus third form of verb. याद करो अभी अभी मैंने क्या कराया था, ट्रांसफॉर्मेशन। स्ट्रक्चर में ट्रांसफॉर्मेशन होगा। यहाँ पे जो हेल्पिंग वर्ब यूज हो रही थी दैट इज डू या डज, लेकिन यहाँ पे जो हेल्पिंग वर्ब अब यूज होगी वो कौन सी होगी? इज या एम या आर। और जितने भी पीवी होते हैं, जितने भी Passive वॉइस बनते हैं, वो सब के सब थर्ड फॉर्म पे डिपेंडेंट होते हैं, वो सब थर्ड फॉर्म पे डिपेंडेंट होते हैं। ठीक है, चलिए आपको कुछ एग्जाम्पल्स कराता हूँ मैं, आप समझ जाएँगे। ये ए बी हुआ, he sings a song, he sings a song. भाई ये सिंगुलर है, सिंगुलर के साथ फर्स्ट फॉर्म ऑफ वर्ब के साथ एस या ई एस आता है। Got it? अब मैं इसका अगर पीवी कराऊं आपका तो क्या हो जाएगा? देखिए मैंने क्या कहा था, जो ऑब्जेक्ट होता है वो सब्जेक्ट बन जाता है और जो सब्जेक्ट होता है वो <coughs> ऑब्जेक्ट बन जाता है। सॉरी, तो यहाँ ऑब्जेक्ट क्या है? अ सॉन्ग। अ सॉन्ग यहाँ आ जाएगा, ये थोड़ा सा डैश है, देख लीजिएगा, थोड़ा सा गैप कर लीजिएगा। अ सॉन्ग सिंगुलर है, सॉन्ग सिंगुलर है तो इज आ जाएगा। ये देखिए इज, एम या आर, तो इज किसके साथ आता है? सिंगुलर के साथ, तो सिंगुलर इज का यूज करेंगे। Then third form of verb, PV में थर्ड फॉर्म ऑफ वर्ब का यूज करते हैं, तो सिंग की थर्ड फॉर्म क्या होगी? संग होगी, संग हो गई।
अब यहाँ पे मैंने अभी अभी लिखवाया था कोई पर्सन होगा या लिविंग नाउन होगा तो उसके साथ बाय का यूज करेंगे। तो भाई ही जो है वो लिविंग है ना, या कोई पर्सन है ना, तो उसके साथ क्या आएगा, बाय आएगा। और ही इधर सब्जेक्टिव केस में ही है, इसका ऑब्जेक्टिव केस क्या होता है, हिम होता है, तो हिम लिख दिया मैंने। आई होप यू अंडरस्टैंड। यहां सब्जेक्टिव केस अगर ही है तो Passive वॉइस में उसका ऑब्जेक्टिव केस क्या हो जाएगा, हिम। अगर इधर सब्जेक्टिव केस शी है तो इसका ऑब्जेक्टिव केस हर हो जाएगा। चलिए अगला करते हैं। राम किल्स अ स्नेक, तो इसका पीवी, ये तो ए भी हुआ, इसका पीवी क्या बन जाएगा, अ स्नेक, सिंगुलर है ना स्नेक, तो इज आ जाएगा, अ स्नेक इज किल्ड। अब राम क्या है, एक लिविंग है या एक पर्सन है, तो क्या लग जाएगा, बाय प्रेपोजिशन का यूज करेंगे, थोड़ा सा, हाँ, बाय प्रेपोजिशन का यूज करेंगे, बाय राम। चलिए ये एग्जाम्पल आपको समझ में आ गए हैं, वेरी गुड। अब चलिए और भी जो मैंने प्रेपोजिशन आपको कराए थे उनका भी थोड़ा-थोड़ा मैं बता देता हूं आपको कि उनका कहां यूज करेंगे। अगला एग्जाम्पल मैं कराऊं आपको तो वो क्या होगा, कौन सा है, थर्ड एग्जाम्पल कराता हूं मैं। थर्ड एग्जाम्पल मैंने लिखा एन एरो किल्स अ स्नेक, तो ये हुआ ए बी, ये क्या हुआ, ए बी हुआ। तो इसका पीवी क्या हो जाएगा, पीवी बनाते हैं, अ स्नेक, भाई ये यहां पे ऑब्जेक्ट है तो यहां होगा पीवी में ये सब्जेक्ट के तौर पे वर्क करेगा। अ स्नेक इज सिंगुलर है ना, स्नेक सिंगुलर है ना, इज आएगा, किल्ड। अब देखिए ये जो एरो है, एन एरो है, क्या वो कोई लिविंग थिंग है क्या, क्या कोई पर्सन है क्या, नहीं ना। तो यहां पे हम किसका यूज करेंगे, याद कीजिए मैंने यहां पे आपको कराया था विद, विद का यूज किसके साथ करेंगे? किसी टूल के साथ या इंस्ट्रूमेंट के साथ। तो जो एक ये एरो है वो क्या है? एक इंस्ट्रूमेंट है ना, या एक टूल है ना। तो यहाँ पे हम विद का यूज करेंगे। Killed by, uh, killed with an arrow. Arrow की स्पेलिंग थोड़ा सही कर लीजिएगा, a arrow, killed with an arrow, क्योंकि एक ये इंस्ट्रूमेंट है या फिर आप इसको टूल बोल लीजिए। उस टूल या इंस्ट्रूमेंट होगा तो वहाँ पे हम बाय का यूज बिल्कुल नहीं करेंगे, हम वहाँ पे किसका यूज करेंगे? विद का यूज करेंगे। Got it? Okay, चलिए और एग्जाम्पल करते हैं ताकि आपको चीजें अच्छे से क्लियर हो जाएँ। This box contains my shirt. ये आपकी खुशी के लिए है एग्जाम्पल। क्यों? क्योंकि यहाँ पे आपको पता चलेगा डिफरेंट, अ, मतलब डिफरेंट डिफरेंट प्रीपोजिशन का यूज कहाँ कहाँ करना है। ठीक है, अलग अलग प्रीपोजिशन का यूज कहाँ कहाँ करना है, जैसे by, with, to, at. Actually आपको स्कूल लेवल पे पता है केवल आपको बाय कराया गया है। वहाँ पे आपको टीचर्स ने क्या बोला, आपको कहा कि बेटा बाय कर लो, बाय प्रीपोजिशन का यूज कर लो, दैट्स इट, काम चल जाएगा। हमें काम नहीं चलाना सर, हमें काम करना है अच्छे से, हमें काम चलाना ही नहीं है। हिंदुस्तान में पता है बेरोजगारी क्यों है? क्योंकि हम काम चलाते हैं। हमें काम नहीं चलाना, हमें ढंग से चीजों को सीखना है। टेंशन ही ना लें, एक एक चीज सिखाऊँगा। चलिए अब इसका अगर मैं पीवी बनाऊँ, ये तो हुआ ए बी, अगर मैं इसका बनाऊँ आपके सामने पीवी, तो पीवी में क्या होगा, यहाँ ये माई शर्ट आपको दिख रही है, तो माई शर्ट इधर ऑब्जेक्ट है, इधर आएगा सब्जेक्ट हो जाएगा। ऑब्जेक्ट होता है, ऑब्जेक्ट नहीं होता। ये भी बहुत बड़ी गलती करते हैं हम। हम क्या बोलते हैं इसको? ऑब्जेक्ट। ओ, जो ओ का साउंड है ना वो अ है, ओ नहीं है। तो ये क्या है? ऑब्जेक्ट। तो ऑब्जेक्ट यहाँ उठाएँगे तो यहाँ पे माई शर्ट, शर्ट सिंगुलर है तो क्या आएगा? इज आएगा। कंटेन्स की थर्ड फॉर्म क्या हो जाएगी? कंटेन्ड, कंटेन्ड। अब देखिए फिर से आइए यहाँ पे लाता हूँ आपको नेम ऑफ द मीडियम, एक ऐसा मीडियम जिसमें आप किसी चीज को रख रहे हैं, तो एक मीडियम तो हुआ। शर्ट एक, अ, शर्ट को रखने के लिए आप किसी, अ, बॉक्स का यूज करेंगे, किसी अलमीरा का यूज करेंगे, दैट इज मीडियम। और मीडियम के लिए हम किसका यूज करते हैं, किस प्रीपोजिशन का? इनका यूज करते हैं। कंटेन्ड इन द in this, the नहीं this, contained in this box. I hope you understand. Okay guys, चलिए आगे बढ़ते हैं। फोर्थ, uh, फिफ्थ एग्जांपल करते हैं। राखी मैरिज सूरज, राखी मैरिज सूरज, ये हुआ ए बी। अब इसका पी बी बनाइए। भाई यहाँ पे ये क्या है, ऑब्जेक्ट है, सूरज ऑब्जेक्ट है, तो Passive वॉइस में उसका क्या बन जाएगा, सब्जेक्ट बन जाएगा। तो सूरज, सूरज सिंगुलर है तो क्या होगा, इज आ जाएगा। Got it. Marriage की थर्ड फॉर्म क्या हो जाती है, मैरिड, मैरिड। अब एक बात बताइए, शादी जब शुरू होती है तो कंटिन्यू होती है ना, ऐसा तो नहीं है कि भाई दो फेरे ले लिए उसके बाद लड़का गया मॉल घूम के आया, लड़का लड़की गए मॉल घूम के आए, फिर आराम से शादी करेंगे, ऐसा तो नहीं होता ना। शादी शुरू होती है तो कंटिन्यू होती है, कब तक, जब तक शादी खत्म नहीं हो जाती। खत्म इन द सेंस वैसी नहीं, खत्म इन द सेंस की जब तक पूरी नहीं हो जाती शादी, सारे प्रोसेस पूरे नहीं हो जाते, फेरे है ना, सारे हर चीज मतलब सारे रस्मों रिवाज पूरे नहीं हो जाते तब तक शादी चलती है, बीच में तो नहीं रुकती ना। तो वो काम कंटिन्यू हुआ। और जब कंटिन्यूटी की बात करेंगे तो अभी अभी मैंने क्या कराया था, टू, कौन से प्रीपोजिशन का यूज करेंगे जब कोई भी काम कंटिन्यू होगा या बीच में कोई रिस्ट्रिक्शंस नहीं आती, तो कौन से प्रीपोजिशन का यूज करते हैं हम Passive वॉइस में, टू का यूज करते हैं सर। Got it. तो सूरज इज मैरिड टू राखी। भाई यहाँ ये सब्जेक्टिव केस थी राखी, यहाँ ऑब्जेक्टिव केस हुई। I hope you understand guys. चलिए sixth example, fire engulfs this house. अब इसका पीवी बनाइए, तो यहाँ पे ऑब्जेक्टिव केस क्या है, दिस हाउस, तो यहाँ क्या आ जाएगा, this house. This house singular है ना, तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, इज आ जाएगा। एंगल्फ्ड, एंगल्फ्ड, भाई फायर भी तो एक मीडियम है जिसके आ, मतलब ये भी तो हाउस क्या एक मीडियम है, है ना, जहाँ पे आप रहते हैं और जिसके थ्रू ये आग लग रही है, है ना, तो वो इसके लिए भी टू आ, इन का यूज करेंगे, इन फायर, है ना। सेवेंथ एग्जाम्पल की बात करें, दिस लेटर इज रिटन। अच्छा, सेवेंथ एग्जाम्पल आपको पता है, मैं ब्लैंक दूंगा, आपको फिल करना है उसमें, ठीक है, फिर मैं बताऊंगा। रिटन, यहां पे क्या है, ब्लैंक छोड़ दिया मैंने, पार्कर पेन, पार्कर पेन, फिर से मैंने ब्लैंक छोड़ा, रेड इंक, फिर से मैंने ब्लैंक छोड़ा, काजल। बताइए गाइस यहां पे क्या आना चाहिए? ये ए बी नहीं है, ये पी बी है, इसमें फिल करना है आपको। अब देखिए अगर मैं आपको बताऊं this letter is written, Parker pen, जो पार्कर पेन है वो क्या है? क्या कोई लिविंग है? हाँ, कोई लिविंग नहीं है। वो क्या है? एक, एक टूल है, एक इंस्ट्रूमेंट है जिसके थ्रू हम लिखते हैं। तो यहां पे क्या आना चाहिए? टूल के लिए मैंने अभी अभी बताया था विद आएगा, विद प्रीपोजिशन का यूज करेंगे। रेड इंक, रेड इंक। अब देखिए यहां पे आइए, इन नेम ऑफ मीडियम, भाई एक ऐसा मीडियम है जिसके थ्रू हम लिखते हैं, तो यहां पे क्या आना चाहिए? इन आना चाहिए, पेन इन रेड इंक। अब आगे काजल, काजल क्या है? लिविंग है ना, है ना, या पर्सन है, और पर्सन के लिए मैंने बाय लिखवाया था, बाय आ गया। तो जितने भी प्रीपोजिशन थी हमने सबका यूज करते हुए प्रेजेंट इंडेफिनिट खत्म कर लिया है। आई होप यू अंडरस्टैंड, आपको कोई प्रॉब्लम नहीं आई होगी, ठीक है। ओके, चलिए आगे का रूल हम करते हैं। प्रेजेंट इंडेफिनिट आपका कंप्लीट हो गया है। अब हम करते हैं प्रेजेंट कंटिन्यूअस का एबीपीवी। पहले मैं आपको सारे रूल्स खत्म करवा देता हूं, देन मैं जितने भी इसके एग्जाम्पल हैं और जितनी भी डीप चीजें हैं वो मैं आपको बताऊंगा। Got it?
Present continuous, present continuous, present continuous के ए बी का रूल क्या होगा? ए बी का रूल होगा इज या एम या are plus first form of verb के साथ I N G आता है। यही तो पढ़ाया था आपको टेंस में। पीवी क्या होगा? पीवी में क्या होता है भाई, इसकी अपनी हेल्पिंग वर्ब है तो हम अलग से हेल्पिंग वर्ब नहीं लेंगे, तो इन्हीं हेल्पिंग वर्ब का यूज करेंगे। वहां पे हमने अलग से हेल्पिंग वर्ब क्यों लिया? क्योंकि वहां पे आप एफर्मेटिव में देखेंगे, सिंपल सेंटेंसेस में देखेंगे तो वहां पे उसकी अपनी कोई हेल्पिंग वर्ब नहीं थी, इसीलिए हमने अलग से हेल्पिंग वर्ब लिया। अब यहां पे तो इसकी हेल्पिंग वर्ब है तो इसी को यूज करेंगे हम, इज या एम या आर प्लस इसमें बीइंग आ जाता है, बीइंग आ जाता है guys, plus third form of verb. आगे प्रीपोजिशन वगैरह तो आएंगी ही, तो वो अंडरस्टूड है। अब अगर मैं बात करता हूं, ये प्रेजेंट कंटिन्यूअस हुआ, प्रेजेंट परफेक्ट की, तो इसका रूल क्या होगा? इसके ए बी और पीबी का रूल क्या होगा? ए बी का रूल हो जाएगा आपका हैज या हैव, जैसा कि आपको टेंस में कराया गया है, plus third form of verb आएगी। ठीक है, पीवी, पीवी में क्या होगा? हैज या हैव तो होगा ही, इसके साथ बीन और आ जाएगा, plus third form of verb. जितने भी पीवी होते हैं मैंने अभी अभी बताया था, सब में थर्ड फॉर्म ऑफ वर्ब का यूज हम करते हैं। अब देखिए प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस, इसका पीवी बनाते हैं हम लोग, प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस। तो एबी का जो रूल होगा वो हैज या have plus first form of verb के साथ क्या हो जाएगा, आईएनजी। अच्छा, बीन लगता है, उसकी टेंशन ना लेना, ठीक है, बीन इसमें भी लगता है, सिंस या फॉर, है ना, बीन लगता है, वो मैंने नहीं लगाया, आपको पता होना चाहिए। हैज हैव के बाद बीन आता है। अब पीवी का रूल क्या होगा? हैज या have plus been plus अब एक बात बताइए, परफेक्ट था तो बीन आ गया, कंटिन्यूअस होगा तो अभी अभी मैंने कराया था बीइंग आता है कंटिन्यूअस में, तो बीइंग लगाया। एक गड़बड़ दिख रही है आपको, क्या गड़बड़ हुई? ये देखिए, ये जो बीइंग, बीइंग लगा, बी में आईएनजी लगा, ये किसकी फोर्थ फॉर्म है, ये किसकी आईएनजी फॉर्म है पता है आपको? बी की। और ये बी यहां पे है, ये देखिए, क्या एक ही टेंस में बी और बी की आईएनजी फॉर्म आ सकती है क्या? नहीं आ सकती है, बिल्कुल नहीं आ सकती है। इसीलिए जितने भी perfect tense, perfect continuous tense होते हैं उसका कभी भी Passive वॉइस नहीं बनता है। जितने भी परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस होते हैं उनका कभी भी Passive वॉइस नहीं बनता है। क्यों नहीं बनता है? क्योंकि बी की आईएनजी फॉर्म यहां पे और बी की थर्ड फॉर्म यहां पे बीन, और एक ही टेंस में बी की फॉर्म नहीं आ सकती है। ठीक है, आई होप यू अंडरस्टैंड, आपको समझ में आ गया होगा। जितने भी परफेक्ट कंटिन्यूअस हैं उनका कभी भी Passive वॉइस नहीं बनाते, उसका रीजन मैंने बता दिया। चलिए अब जब इसका Passive वॉइस नहीं बनेगा तो अगला टेंस हमारा क्या है? Past indefinite. Past indefinite, तो यहां पे एबी का रूल क्या हो जाएगा? सेकंड फॉर्म ऑफ वर्ब, या फिर जब हम नेगेटिव बनाते हैं तो डिड आता है, नेगेटिव या इंटेरोगेटिव बनाते हैं तो डिड आता है, और डिड के बाद क्या लगता है? फर्स्ट फॉर्म ऑफ वर्ब। केवल सिंपल सेंटेंस में हम, अ, सेकंड फॉर्म ऑफ वर्ब का यूज करते हैं। तो इसका Passive वॉइस क्या बन जाएगा? वाज या वर, वाज या were plus third form of verb. ठीक है, याद कीजिए प्रेजेंट इंडेफिनिट में हमने सिंपल में इज एम आर लगाया था, पास्ट इंडेफिनिट में हम सिंपल में क्या लगा रहे हैं? वाज वर लगा रहे हैं। चलिए पहले सारे रूल्स खत्म कर लेते हैं, फिर उसके बाद हम बढ़ेंगे एग्जाम्पल पे। पास्ट कंटिन्यूअस, पास्ट कंटिन्यूअस के ए बी की बात करते हैं हम, तो इसका क्या हो जाएगा? वाज या were plus first form of verb के साथ आईएनजी। ठीक है, आईएनजी। अगर मैं इसके पीवी की बात करता हूं तो पीवी का रूल क्या हो जाएगा? वाज या वर plus being. याद रखना गाइस, जितने भी कॉन्टिन्यूअस हैं उसमें बीइंग आएगा, ठीक है, उसमें बीइंग आता है, plus third form of verb. चलिए पास्ट परफेक्ट की बात करें तो इसके ए बी का रूल क्या हो जाएगा? इसके ए बी का रूल हो जाएगा had plus third form of verb, यही तो होता है। पीवी का रूल क्या हो जाएगा? Had plus been plus third form of verb. तो ये था हमारा पास्ट, जितने भी पास्ट के सेंटेंसेस थे सबके ए बी और पीबी का रूल हमने कर लिया। अब आपको पता है, अभी अभी मैंने बताया था प-, अ, पास्ट परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस, या फिर यूँ कहें जितने भी परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस होते हैं उनका पीवी नहीं बनता है। गॉट इट? चलिए now we will talk about future indefinite. Future indefinite, तो फ्यूचर इंडेफिनिट की अगर मैं बात करता हूँ आपके सामने तो इसके ए बी का रूल क्या हो जाएगा स्टूडेंट? विल या फिर shall plus first form of verb, और इसके पीवी का रूल क्या हो जाएगा? विल या फिर शैल प्लस बी, ठीक है, be plus third form of verb. और अगर मैं बात करता हूँ फ्यूचर कॉन्टिन्यूअस की, फ्यूचर कॉन्टिन्यूअस में ए बी का रूल क्या हो जाएगा? विल या shall plus first form of verb के साथ क्या लग जाता है? आईएनजी। अच्छा, एक चीज तो और लगाना भूल गया मैं, बी लगता है इसमें, चलिए लगा दिया मैंने, plus first form of verb के साथ आईएनजी। अब अगर पीवी का रूल मैं बनाऊँ इसके फ्यूचर कॉन्टिन्यूअस का, तो इसमें क्या हो जाएगा स्टूडेंट? विल या शैल प्लस बी, और मैंने बताया था आपको कि जितने कॉन्टिन्यूअस होते हैं उसमें बीइंग आता है Passive वॉइस में, चलिए लगा दिया मैंने। लेकिन एक चीज आपको दिखी या आपने नोटिस किया, ये देखिए यहाँ पे भी वही बी और बीइंग, क्या एक ही टेंस में, एक ही सेंटेंस में बी या बीइंग दोनों एक साथ आ सकते हैं क्या भैया? फर्स्ट फॉर्म, अ, फर्स्ट फॉर्म क्या होगी? बी, और बी की फोर्थ फॉर्म क्या होगी? बीइंग। एक ही टेंस में पॉसिबल है ही नहीं कि दोनों मतलब सेम वर्ब एक ही टेंस में आ जाएँ, पॉसिबल नहीं है। तो इसीलिए फ्यूचर कॉन्टिन्यूअस भी नहीं बनता, फ्यूचर कॉन्टिन्यूअस का भी एबीपीवी नहीं बनता। गॉट इट ना? चलिए फ्यूचर परफेक्ट करते हैं। फ्यूचर परफेक्ट की बात करें, ए बी की बात करते हैं फ्यूचर परफेक्ट में, तो उसमें ए बी में विल या shall plus have plus third form of verb, जितने भी परफेक्ट टेंस होते हैं उसमें थर्ड फॉर्म ही आती है। और पीवी की बात करते हैं हम तो क्या आ जाएगा? विल या shall plus have plus been plus third form of verb. तो ये तो हमारे थे टेंस के सारे एबीपीवी के रूल्स। अब आपको पता है फ्यूचर परफेक्ट कंटिन्यूअस का भी नहीं बनता है एबीपीवी, क्यों नहीं बनता है वो मैंने बता दिया है। तो ये थे हमारे टेंस के एबीपीवी के सारे रूल्स। अब इसके जो एग्जाम्पल है ना गाइस, वो हम करेंगे अगली क्लास में और बहुत डीप में जाएँगे हम लोग, हम बहुत में, डीप में करने वाले हैं, तो इसके एग्जाम्पल करेंगे हम अगले क्लास में। या फिर एक काम कीजिए, कुछ एग्जाम्पल अभी कर लेते हैं, बाकी अगले क्लास में करेंगे। चलिए कुछ अभी करा देता हूँ। Rekha has served the guest. अब इसका अगर मैं पीवी बनाता हूँ, चलिए सारे एग्जाम्पल लिख लेता हूँ फिर पीवी बनाऊँगा। She will lead the team. Hari can solve this problem.
Fourth example, I know this address. Fifth example हो गया आपके सामने, she will help me. ठीक है, कुछ ये एग्जाम्पल लिए मैंने। अब इसका बनाता हूँ Passive वॉइस, ध्यान से देखिएगा। देखिए तो यहाँ पे देखिए ये है क्या ऑब्जेक्ट, तो इसको Passive वॉइस में सब्जेक्ट बनाते हैं। अभी अभी मैंने बताया था the guest have been served. अब देखिए रेखा क्या है, लिविंग है या पर्सन है, तो उसके लिए बाय का यूज करेंगे, बाय प्रीपोजिशन का यूज करेंगे, बाय रेखा। Got it. अगला एग्जाम्पल है she will lead the team. तो यहाँ क्या है, ये ऑब्जेक्ट है, इसको उठाओ यहाँ से और पीवी में सब्जेक्ट लगाओ इसको, the team will, और Passive वॉइस में मैंने क्या बताया था, देखिए देखिए फ्यूचर इंडेफिनिट में विल या शैल के बाद क्या आता है, बी आता है, तो यहाँ पे बी लगाओ and then third form of verb. तो क्या आ जाएगा, लीड की थर्ड फॉर्म क्या होती है, लेड बाय हर। भाई हर एक लिविंग है या पर्सन हो सकती है, तो बाय आ गया इसके लिए। Hari can solve the sum, this sum या प्रॉब्लम। एक चीज याद रखना, जितने भी मॉडल्स होते हैं, यहाँ पे मैं करा रहा हूँ, जितने भी मॉडल्स होते हैं, मॉडल्स प्लस बी आता है and then third form of verb आती है। मॉडल्स क्या होते हैं, can, may, can, could, may, might, should, would, must, ought to, ये सारे क्या होते हैं, मॉडल्स होते हैं। ठीक है, तो मॉडल्स हमेशा मॉडल्स का स्ट्रक्चर याद रखना, पीवी का ये है, पीवी का स्ट्रक्चर क्या हो जाएगा, modals plus be plus third form of verb. जितने भी मॉडल्स आएँगे तो मॉडल्स के जस्ट बाद, अगर यहाँ पे कैन लिखा है तो कैन आएगा एंड कैन के जस्ट बाद क्या आएगा, बी आएगा। Got it.
वैसे विल शैल भी मॉडल्स में ही आते हैं, इसीलिए ध्यान दीजिए। यहाँ पे देखिए विल और शैल के बाद भी बी लिखा है मैंने। गॉट इट? तो चलिए इसका पीवी बनाइए। दिस प्रॉब्लम, ये यहाँ पे ऑब्जेक्टिव केस है, यहाँ इसको उठाओ और यहाँ सब्जेक्टिव केस लगाओ। दिस प्रॉब्लम, ये कैन मॉडल है तो यहाँ कैन लगाओ और कैन के जस्ट बाद क्या आएगा, बी आएगा। फिर उसके बाद सॉल्व की थर्ड फॉर्म क्या, सॉल्व्ड बाय बाय हरी। हरी का एच कैपिटल आता है, ये तो आपको पता ही है। हरी लिविंग है तो बाय आ गया। इसका पीवी बनाइए स्टूडेंट। दिस एड्रेस इज नो की थर्ड फॉर्म क्या होती है, नॉन, और यहाँ पे टू आ जाएगा क्योंकि जिसका आप एड्रेस जानते हैं, ऐसा तो है नहीं बीच में रिस्ट्रिक्शन है उसके कि ये आज आपको पता है कल भूल जाओगे, ऐसा तो नहीं है ना, हमेशा के लिए आपको पता है, कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं है। टू मी, तो यहाँ आई, यहाँ पे सब्जेक्टिव केस है, आई का ऑब्जेक्टिव केस क्या होगा, मी, और मी से पहले क्या लग जाएगा, टू। क्यों? क्योंकि ये टू यहाँ पे कंटिन्यूटी दिखा रहा है। पी भी लग, इसका बनाइए। मी यहाँ पे ऑब्जेक्टिव केस है, इसको जब आप Passive वॉइस में सब्जेक्टिव केस बनाएँगे तो मी का सब्जेक्टिव केस होता है आई। आई। अब देखिए एक चीज याद कीजिए, आपको मैंने पढ़ाया था, she will help me, she will help me, तो ये क्या है, नॉन फिक्स कैटेगरी है। तो याद रखना आई के साथ नॉन फिक्स कैटेगरी की ही हेल्पिंग वर्ब का यूज करेंगे हम। तो आई के साथ नॉन फिक्स कैटेगरी की हेल्पिंग वर्ब क्या होती है, शैल, और फिर क्या आएगा, बी, फिर third form of verb help की हेल्प्ड, ओके। और यहाँ पे शी है, शी लिविंग है तो यहाँ बाय लग जाएगा, बाय, और शी का ऑब्जेक्टिव केस क्या होता है, हर होता है। तो ये था हमारा एग्जाम्पल, और अभी तो बहुत सारे एग्जाम्पल करेंगे, अभी एक क्लास और लूँगा मैं आपकी एबीपीवी की, उसमें और सारे एग्जाम्पल करेंगे और चीजें हम लोग सीखेंगे, ठीक है, अच्छे से करेंगे, एक एक चीज करेंगे, आपको कहीं से कहीं तक कोई परेशानी नहीं होगी। आप जब भी एग्जाम में बैठेंगे आप रॉक करेंगे। गॉट इट? ये मेरी आपको मतलब ये समझ लीजिए, आपसे मेरा ये प्रॉमिस है कि आप जब एग्जाम में बैठेंगे आपको फील ही नहीं होगा कि मैं एग्जाम दे रहा हूँ, आप खेल रहे होंगे पेपर के साथ, चुटकियों में पेपर कर रहे होंगे आप।
क्योंकि बहुत इजी अप्रोच मैं बताने वाला हूं आपको, आपको फील ही नहीं होगा कि ये english का पेपर है, मतलब बिल्कुल अच्छे से करेंगे आप, टेंशन ही ना लें। चलिए ठीक है, फिर मिलते हैं अगली क्लास में। ये था हमारा एग्जाम्पल, कुछ अभी कुछ एग्जाम्पल है, अभी बहुत सारे एग्जाम्पल नहीं कराए, अभी तो और अच्छे से चीजों को सीखना है हमें। ठीक है, फिर मिलते हैं अगली क्लास में। Bye, take care, good night, thank you so much.